खबर रीवा जिले के नईगढ़ी नगर परिषद क्षेत्र से है, जहां कुछ लोगों के द्वारा आम रास्ते पर कब्जा कर लिया गया है, जिसकी शिकायत पीड़ित धनंजय सिंह के द्वारा 181 सीएम हेल्पलाइन में की गई थी, किंतु नईगढ़ी तहसीलदार के द्वारा हितग्राही से किस प्रकार बात की जा रही है, आप ऑडियो में साफ साफ सुन सकते हैं। यह पूरा ऑडियो सीएम हेल्पलाइन की पोल खोलता है कि किस प्रकार से सीएम हेल्पलाइन में काम चल रहा है। पीडब्ल्यूडी से मिट्टीकरण सन 1985 में महावीरपुर वार्ड क्रमांक 6 से किया गया था, जो कि पूरे रास्ते में जो भी प्राइवेट जमीन थी उसका दान पत्र कर दिया गया था। फिर पीडब्ल्यूडी ने मिट्टीकरण किया और जो सामने सरकारी जमीन थी उसी सरकारी जमीन से रास्ता गया था और आज 2 वर्ष पहले उसमें बिना नगर परिषद की अनुमति के बिना मकान का निर्माण कर लिया, जिससे मार्ग पूर्ण रूप से अवरुद्ध हो गया। जब मकान का निर्माण चालू हुआ तो शिकायतकर्ता धनंजय सिंह कई दफ्तरों में जाकर सूचना दी, मगर कोई सुनवाई नहीं हुई। धनंजय सिंह ने बताया, हमने बहुत कोशिश की मगर कोई सुनने को तैयार नहीं था। हमने तब कलेक्टर से जाकर संपर्क किया तो उन्होंने तहसीलदार नईगढ़ी को जांच करने का आदेश दिया तो नायब तहसीलदार भड़क उठे और शिकायत बंद करने की धमकी दी। सुनिए ऑडियो, फिर आपको सुनाते हैं पीड़ित का क्या कहना है।
हाँ, ये लगातार शिकायतें एक ही मैटर को लेकर के क्यों कर रहे हो?
सर इसका होगा क्या आप सर ये मेरे को बस ये बता दीजिए।
ये मुझे दुनिया भर का ज्ञान ना तो तुम्हारी शिकायत से कुछ हो रहा है क्या लगातार करने से? जब मैं बोल दिया था तुमसे उस दिन जब तुम मुझे स्टेडियम में मिले थे, मैंने कहा था कि ये कार्यक्रम खत्म हो जाए इसके बाद मैं जांच करने आऊंगा मौके पर।
जी सर।
तो ये क्या मिल रहा तुमको ये सब करके? ज्यादा नेतागिरी लगी है तो करा लेना। सुनो, अब मैं स्पॉट पे भी जांच करने नहीं आऊंगा, तुम 2 4 10 और कर लो, मैं कलेक्टर साहब को ही बता दूंगा साहब धारणा अधिकार में आदेश पारित हुआ है, सक्षम न्यायालय में इनको अपील करना चाहिए, मैं अभी शिकायतें बंद करवा लूंगा। ठीक, अब मैं आऊंगा भी नहीं जांच करने।
शिकायत शिकायत मैं सर बंद कर दूंगा ना।
सुनो, मैं नहीं आऊंगा अब जांच करने।
माननीय, मेरी यह समस्या है कि पीडब्ल्यूडी के रास्ते पर अतिक्रमण कर लिया गया। जब मैंने इस मामले में आवाज़ उठाई तो कोई अधिकारी ने मेरी बात नहीं सुनी। मैंने तहसील में इसकी शिकायत की, तब भी इसकी कोई सुनवाई नहीं हुई। तब मैंने अपनी समस्या माननीय एसडीएम मऊगंज को बताई तो वहाँ से भी ठोस कोई निराकरण नहीं मिला। तब मैंने सीएम हेल्पलाइन में शिकायत की। उसके बाद एक दिन बाद माननीय तहसीलदार महोदय का फोन आया तो उन्होंने बोला कि
हाँ, ये लगातार शिकायतें एक ही मैटर को लेकर के क्यों कर रहे हो?
सर इसका होगा क्या आप सर ये मेरे को बस ये बता दीजिए।
ये मुझे दुनिया भर का ज्ञान ना तो तुम्हारी शिकायत से कुछ हो रहा है क्या लगातार करने से? जब मैं बोल दिया था तुमसे उस दिन जब तुम मुझे स्टेडियम में मिले थे, मैंने कहा था कि ये कार्यक्रम खत्म हो जाए इसके बाद मैं जांच करने आऊंगा मौके पर।
जी सर।
तो ये क्या मिल रहा तुमको ये सब करके? ज्यादा नेतागिरी लगी है तो करा लेना। सुनो, अब मैं स्पॉट पे भी जांच करने नहीं आऊंगा, तुम 2 4 10 और कर लो, मैं कलेक्टर साहब को ही बता दूंगा साहब धारणा अधिकार में आदेश पारित हुआ है, सक्षम न्यायालय में इनको अपील करना चाहिए, मैं अभी शिकायतें बंद करवा लूंगा। ठीक, अब मैं आऊंगा भी नहीं जांच करने।
शिकायत शिकायत मैं सर बंद कर दूंगा ना।
सुनो, मैं नहीं आऊंगा अब जांच करने।